हेलो दोस्तों, welcome to back in my channel. दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं कि print किस तरह निकाली जाती है। मैं आपको तीन सॉफ्टवेयर में तीन चीज़ों की print निकाल कर बताऊंगा, तो आप हर तरह की print निकाल सकते हो, उससे आपको आसानी हो जाएगी। तो सबसे पहले हम ओपन करते हैं पिक्चर को। इस तरह का पिक्चर है। अब यहाँ पर हम जाएंगे print में। print में जाने के बाद यहाँ पर print ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद सबसे पहले हम यहाँ पर printer सिलेक्ट कर देंगे। अभी मेरे पास कोई printer अटैच नहीं है तो मैं Pdf का सॉफ्टवेयर ही सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर पेपर की साइज सिलेक्ट कर लेंगे। जो भी साइज हमें चाहिए वो हम यहाँ से मोर पे जाके सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर ए फोर रखेंगे। उसके बाद क्वालिटी यही रखनी है। अगर आपको एक पेज में एक ही फोटो चाहिए तो इस तरह फुल पेज फोटो आप लेंगे। अगर आपको एक पेज में दो फोटो चाहिए तो आप इस तरह कर सकते हैं, यानी दो फोटो आपके पास है और आप उसको एक पेज में print करना चाहते हैं तो ये सिलेक्ट कर सकते हैं आप। इसी तरह इसको फिट करने के लिए ये इस्तेमाल हुआ। और बहुत सारे इमेज अगर आपको एक ही पेज में print करने हैं तो आप ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और उस, उसके बाद यहाँ पर हम फिट पिक्चर टू फ्रेम कर देंगे और यहाँ से जितनी भी कॉपी हमें चाहिए वो कॉपी हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर फुल पेज फोटो कर लेंगे और यहाँ से print कर लेंगे तो हमारा जो ये इमेज है वो print हो जाएगा। उसके बाद हम आते हैं वर्ड पर, ठीक है। अब इसको print करना है तो कंट्रोल पी प्रेस करेंगे और इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। ये मैंने आपको वर्ड के वीडियो में भी बता दिया है, लेकिन इसका एक मुस्तकिल मैंने वीडियो बनाया है ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। यहाँ से पहले हम printer सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर प्रॉपर्टीज में जाएंगे और वहाँ पर पूरी सेटिंग करनी है। यहाँ से हमें पेज की साइज कौन सी चाहिए, लेटर या ए फोर ए फाइव, वो भी हम सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद पोर्ट्रेट या लैंडस्केप, उसको भी यहाँ से सिलेक्ट करके ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पर हम आएंगे नीचे ऑल। अगर मान लीजिए एक Pdf में या एक वर्ड में हमने जो फाइल तैयार की है उसमें दस पेज है और तमाम के print निकालनी है तो हम उसको यहाँ से print कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर है करंट पेज, यानी जो पेज आपने ओपन किया है उसको ही सिर्फ print करना है, आप उसको यहाँ से कर सकते हैं। और पेज में आपको जो जो पेज print करना है उसको आप इस तरह one comma two comma four comma इस तरह से आप print कर सकते हैं। उसके बाद आपको कितनी कॉपी चाहिए आप यहाँ पर लिखेंगे एक दो तीन जितने भी। उसके बाद हम ओके करेंगे तो ये हमारी print निकल जाएगी। उसके बाद हम आते हैं एक्सेल पर। यहाँ पर एक बिल जनरेट है, अब इसको print करना है तो सबसे पहले हम यहाँ पर पेज लेआउट में जाएंगे और यहाँ से हम पेज की पहले सेटिंग कर लेंगे। नैरो में जाएंगे और यहाँ से हमने पेज की सेटिंग कर ली। जो मार्जिन था उसको हमने बहुत ही कम कर लिया, ठीक है। जो चारों तरफ जो मार्जिन है उसको मैंने बहुत ही कम कर लिया। उसके बाद यहाँ से साइज सिलेक्ट करेंगे, ए फोर साइज हमें चाहिए और उसके बाद यहाँ पर पोर्ट्रेट या लैंडस्केप जो चाहिए हो।
अब आप देख सकते हैं यहाँ पर एक लाइन आपको नजर आ रही है, तो इसका मतलब ये है कि आप अगर प्रिंट करेंगे तो यहाँ तक ही प्रिंट आएगा। जैसे मैं आपको बता दूं, ये जो लाइन है वो यहाँ पर नहीं आएगी। कंट्रोल पी करते हैं और प्रीव्यू में जाएंगे कि कैसा प्रिंट हम होगा वो हमें देखना है, तो प्रीव्यू में जाएंगे तो इस तरह का आपके सामने आ जाएगा। देख सकते हैं मैंने आपको बताया कि एक जो लाइन है वो यहाँ पर निकल चुकी है क्योंकि वो प्रिंट नहीं होगी। तो उसको प्रिंट में लाने के लिए अब ये एक पेज की साइज है, मैं आपको बता दूं, जो आपको ये नजर आ रहा है, ये आपको बॉक्स नजर आ रहा है पूरा, ये पूरा ये पूरा एक पेज है, ठीक है। तो एक पेज के अगर बाहर जाता है तो वो पेज प्रिंट नहीं होगा, ये फिर दूसरे दूसरे पेज में प्रिंट होगा। लेकिन उसकी सेटिंग करनी है तो कैसे करेंगे, कंट्रोल पी करेंगे, प्रीव्यू में जाएंगे, प्रीव्यू में जाने के बाद पेज सेटअप में जाएंगे और यहाँ पर हम फिट टू कर देंगे। फिट टू कर देंगे तो जितना भी लिखा हुआ होगा सब एक पेज में आ जाएगा। उसके बाद ओके करेंगे, अब देखेंगे ये पूरा हमारा बिल आ गया, ये पूरा हमारा बिल आ गया। तो कंट्रोल पी करेंगे, यहाँ पर भी वही है सेटिंग प्रॉपर्टीज, और यहाँ पर प्रिंटर सिलेक्ट करेंगे, पेज वगैरह, ठीक है। उसके बाद ओके कर देंगे। आपको देखना है कि प्रिंट कैसे निकलेगा तो प्रीव्यू में जाएंगे और यहाँ से देख लेंगे कैसे प्रिंट आएगा। उसके बाद हम यहाँ से भी प्रिंट निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर हमने इसको Pdf में कन्वर्ट कर दिया है। अब Pdf की कैसे प्रिंट निकालनी है वो भी मैं आपको बता बता देता हूँ। यहाँ से प्रिंटर सिलेक्ट करेंगे, प्रिंट में जाएंगे और यहाँ से प्रिंटर सिलेक्ट किया, यहाँ पर प्रॉपर्टीज में जाएंगे, जो सेटिंग वहाँ पर मैंने बताई थी वही सेटिंग यहाँ पर है, ठीक है। अब एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बता दूं, सब चीज़ें एक जैसी ही हैं। जो बुक प्रिंट करते हैं बुक की शक्ल में या जो किताब प्रिंट करते हैं वो यहाँ पर यहाँ से करते हैं। बुकलेट में जाएंगे और कौन सा पेज हमें प्रिंट करना है, सबसे पहले हम फ्रंट साइड ओनली करेंगे, उसके बाद कौन सी शीट और लेफ्ट साइड से या राइट साइड से, ठीक है। इंग्लिश होगा तो लेफ्ट साइड से और उर्दू होगा तो राइट साइड से करेंगे, ठीक है। इस तरह पहला पेज कर देंगे, फिर उसके बाद यहाँ पर हम बैक साइड करेंगे और बैक साइड वाला भी यहाँ पर हम प्रिंट कर देंगे, ठीक है। तो ये है, बहुत ही आसान है प्रिंट निकालना। I hope आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।